मार्केट में कच्चा खजूर आ चुका है और बहुत सारा फ़ायदा रहता है कच्चा खजूर खाने से। Welcome back to Rasila Ki Rasoi. Rasila Ki Rasoi में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। तो पहले हम कच्चा खजूर का दाना अलग कर लेंगे। कच्चा खजूर से तो बहुत सारी रेसिपी बना सकते हैं। तो मैंने पहले कच्चा खजूर का अचार बना के मेरी चैनल पे अपलोड किया है, आप मेरी चैनल में जाके देख सकते हो, या तो आप आई बटन में भी देख सकते हो। तो खजूर को काट के मैंने दाना अलग कर लिया है। अब इसे हम काट के इसके अंदर का बीज निकाल देंगे। तो खजूर का ऊपर वाला पार्ट है उसे हमें पहले निकालना है, उसके बाद हम उसका बीज निकाल देंगे। तो इसी तरह से सारे खजूर को हम बीज निकाल के रेडी कर लेंगे। तो आप कच्चा खजूर से कौन सी कौन सी रेसिपी बनाते हो वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और मेरी रेसिपी रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगी। तो इस तरह से मैंने सारे खजूर को काट के रेडी कर लिया है और थोड़ा सा पतला पतला भी काट लिया है। अब कच्चा खजूर का मिल्क थिक शेक बनाने के लिए मैंने बादाम लिया है, इलायची लिया है और चीनी भी लिया है। तो पहले हम मिक्सी का जार ले लेंगे और उसमें डाल देंगे हम खजूर। अब इसमें डाल देंगे हम इलायची और बादाम। अब इसमें हम ऐड कर देंगे चीनी। चीनी मैंने थोड़ा कम लिया है क्योंकि खजूर मीठा रहता है। और अब मैंने पीस लिया है थोड़ा, और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा दूध ताकि पीसने में एकदम अच्छे से स्मूथ हो सके। उसके बाद ही हमें जितना जूस बनाना है, जितना मिल्क थिक शेक बनाना है, उतना ही हमें इसमें दूध ऐड करना है। अब वापस इसे हम थोड़ा क्रश कर लेंगे। तो एकदम रेडी है मिल्क थिक शेक। इस तरह से आप भी बनाइए कच्चा खजूर का मिल्क शेक। इसे हम सर्विंग बाउल में सर्व करेंगे। तो देखिए कितना टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही हेल्दी जूस बनकर के रेडी हो चुका है। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा बादाम का कतरन डाल के गार्निश करेंगे।
अब इसमें हम ऐड कर देंगे आइस क्यूब। आइस क्यूब ना डालना चाहते हो तो स्किप कर सकते हो। तो आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, मेरी चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंचे। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। Thanks for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।